नमस्कार मैं हूँ प्रिया खरे और आप देख रहे हैं रफ्तार मेडिया तो फिलाल जिस दिन का बेसबरी से इंतजार था यारी बीजेपी का संकल पत्र जारी हो गया है पहले कॉंग्रिस की तरफ से नयाई पत्र जारी किया गया उसके बाद राज़त की तरफ से परिवर्तन पत्र जारी किया गया था और अब वीजेपी की तरफ से संकल पत्र जारी कर दिया गया है इस संकल पत्र को लेकर विपाक्षी काई आरोब भी लगा रहे है विपाक्षियों का कहना है कि संकल पत्र नहीं है वो बीजेपी पूरा कर पाईगी और जिस तरह से विपक्षिया आरोप लगा रही है क्या ये आरोप सही है इन तमाब मुद्धों पर हम चर्चा करेंगे लेकिन उससे पहले देखिए कि बीजेपी जो संकल्प पत्र जारी की है उसके बाद प्रधार मंतुरी नरेंद्र भाजपा ने अपने संकल्प पत्र के हर बिंदू को गारंटी के रूप में जमीन पर उतारा है भाजपा ने मैनिफेस्टों की सुचिता को फिर स्थापित किया है ये संकल्प पत्र विश्चित भारत के चार मजबुत संप युवा शक्ती, नारी शक्ती, गरीब, किसान इन सभी को ससक्त करता है हमारा फोकस, डिग्निटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस, क्वालिटी अफ लाइफ उस पर है हमारा फोकस, निवेज से नोकरी, निवेज से नोकरी पर भी है इस संकल्प पत्र में, क्वांटिटी अफ आपर्चूनिटी और क्वालिटी अफ आपर्चूनिटी दोनों पर बहुत जोड दिया गया है असी परसेंट किसान है, कितना नोकरी देंगे, नहीं देंगे, इसके बारे में कोई शर्चा भोजगार तो इस नोकरी की नहीं है बिहार जैसे गरीब प्रदेश, बिहार के साथ साथ हो उनको आगे बढ़ाने के लिए कुछ नहीं, केवल इधर उधर की बाते हैं और इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ महमान जूट चुके हैं हमारे साथ बीजेपी से जूट चुके हैं खेमचंद शर्मा जी वही कॉंग्रेस से हमारे साथ परल चौदरी जी जूट चुकी हैं दोनों महमानों का बहुत-बहुत स्वागत है सबसे पहला सवाल पर्ल चौधरी जी आप से ही रहेगा बीजेपी ने अपना संकल पत्र जारी कर दिया है जब कॉंग्रेस ने अपना पत्र जारी किया था उसका न्याय पत्र नाम दिया था बीजेपी ने संकल पत्र नाम दिया है अब इस पर जो है आप लोग सवाल उठा रहे हैं आप लोगों का कहना है कि बीजेपी ने जो संकल्प पत्र में घोशना की है वो मात्र जुमलेबाजी है जी नमस्कार हम अपने गोशना पत्र को नाए पत्र कह रहे हैं क्योंकि हम किसानों के नाए की बात करें हैं चाए वो किसान हो चाए महिलाएं हो चाए वो युवा वर्ग हो जिको अभी तब कोई रोजगार की बात नहीं की रही है चाहिए उसको वो हक आज इंदा सालों में नहीं मिला है और आज मैं बहुत महत्तुन बात कहना चाओंगे कि आज बाबा भीमराव साहब जी की 133 जयनती है और आज देखिए आज ही इनोंने अपना जो है गोशना पत्र जो संकल पत्र जिसको नाम दिया है उसको निकाला है तो यह सारी जो हमें जो हमारे को ताकत मिलती है हमें संविधान से मिलती है और यह जो राइट टू डिग्नेटी की बात करते हैं वो भी हमें संविधान से मिलता है और आज हम चाहिए आपके बारे में मीडिया की बात करें तो मीडिया जिसको fourth pillar of democracy कहा जाता है यह सारी जो सुविधाय हैं हमें हमारा संविधान देता है और आज आपकी बार 400 पार का नारा देके संविधान को बदलने की बात करते हैं कि बहुत सारे candidates हैं जिनों ने बोला भी है कि 400 पार संविधान बदलने के लिए किया जाना जी चलिए खेमचन जी बहुत कुछ जो है पर चौदरी जी ने कहा बहुत कुछ सवाल उठाए हैं मेरा पहला सवाल है इसका आप जवाद दीजे चौदा तारीक ही क्यों तै की गई अप्रेल चौदा एक तो बाबा भीम राव मेटकर की जैनती दूसरा माना जोरा नवरात अवत्र जारी करना है कि अब कि आपकी आवाज हम तक नहीं पहुंच पा रही है जी आ रही है अलो जी आवाज आ रही है बोलिए पास्तम प्रावा साथ दीज़ा अवीडकर जी को मानसमाज नेने का काम आते हैं ना पाटे ने किया है मोगी जी ने किया उससे पहले कौवरिस लकादार उनको इन्मों करते रही जो मानसमाज उनको मिलना चीए तब अड़ी दिया चै दिरी में स्वारक बनाने की बात हो आ लेकिन दो चीजे जो है कॉंग्रेस ने कहा है राहूल गांधी ने कहा है कि दो चीजे आपके संकल पत्र में नहीं है एक बेरोजगारी दूसरा महंगाई ये दो बातों से बीजे पी भागती है खेम चन्जी आपके आडियो में कुछ प्रॉब्लम हो रही है जी अभी आ रही है तो हम कह रहे हैं कि हम प्रॉब्लम हो रहे हैं कि हम उस्काम पिल्ग प्रॉब्लम हो रहे हैं आध बिक्सषपादेट्थे इस इन्वेस्समेन्ट टूज यह है। वे हैं इन्वेस्टमेंट से यह है जोग और स iç यह है। अए जोग पत्ते रिखके नहीं पीकुच यह वाले कि सुस्ट्ष नहीं टाया है। हम लोगों में पचीज तोर स्यारा लोगों को मांग दीविटे बात निकाला है आज पॉइंट एक परसेंट की अपिस्वा स्लोग है तो मांग दीविट के अंतरगाटर वह भी जल्दी कातम हो जाएगी अपने स्वास्त की बात की है खेमचन जी तो सतर साल से जो ज़्यादा के लोग है वृद है उनके वो सभी मुफ्त इलाज किये चाहेंगे जो सक्षम है उनके लिए जरूरत क्या है बीजेपी ने अपने संकल पत्र में लिखा है लेकिन जो लोग सक्षम है उन्हें तो नहीं लगता है कि जरूरत होगी मुफ्त इलाज की केमचन जी आपके आडियो में कुछ प्रॉब्लम हो रही है हम पर जी के पास में चलते हैं पर जी जस तरह से संकल पत्र जारी हुआ है इस पर क्या कुछ कहेंगे दो मुद्दे आपने उठाए उस पर तो चर्चा हो गई लेकिन इसके बाद भी कई सारे ऐसे वादे किये गए है बीजेपी की तरफ से और ये कहा गया है कि इन्हीं वादों के तहत वो चुनावी मुद्दे हैं लेकर आए हैं और जनता के समक्ष जाएंगे और जनता कहीं न कहीं उन पर भरोसा जटाएगे उन पर प्यार जटाएगे और चार सो पार का वो नारा लगाए हैं जी ये पहली बार नहीं है जो उन्होंने संकल्पत्र जाली किया है दो हजार निस के चुनाव में भी इन्होंने संकल्पत्र जाली किया था तो जो दिया जाए डेटा, 2014 के मेनिफेस्टों के बाद उन्होंने क्या किया, उनके बास कोई डेटा नहीं है, कि कितनी नौक्रिया लगाई क्या, किसानों की इंकम जो 2022 से डबल होनी थी, वो दुपनी हुई, किसानों का कर्ण जरूर दुना हो गया, तो नौक्रिया नहीं द किस तरह से महगाई दर बड़ी है, जो फिनांस मिनिस्टर है, निर्मता सीतर दामन जी भी भोती है, I don't have that kind of money to fight elections, तो आप देखिए, कि किस तरह से महगाई बड़ी है, कि महगाई की मात इने के लोगों पर पढ़ रही है, कि वो चुनाव लगने के काबल भी नहीं है, और इस बात को बहुत, इस बात में कितनी गहराई है, आप देखिए ही, किस तरह से महिलाओं के साथ कितनी महिलाओं की इनों ने टिकेट काटी है, सुनिता दुगल जी की बात करू, तो उनका 100% attendance है, उनको टिकेट नहीं मिला है, और बहुत सी आसी महिलाई है, मिनापशी आया है, तो महिलाओं की तिकेट काट देते हैं, तो इनकी महिला वियोदी जो attention है, उनको दर्शाता है, और यह जो महिला आरक्षन का बेर है, आपको पता है कितने साल बात आएगा, तो हजार उनत्तिस में आएगा, कब आएगा, डिलिमिटेशन के बाद कब तर खाएगा, जबकि कॉंग्रेस ने काहा है, कि कॉंग्रेस आते ही महिलाओं को गवर्मेंट जॉब में 50% रेजरवेशन देगी, जो गड़ी महिलाओं जी आप लोग ऐसा क्यों कह रहे हैं कि बीजेपी ने जो संकल पत्र लाया है, इनका संकल पत्र लाने का में मुद्दा ये है, समिध पत्र लाया है, कि अगर बहुत सारी कॉंस्टिटूशन में अमेंडमिस करने के लिए टुथर्ड मजॉरिटी की जरूरत है, तो ये इस तरह की चीजें लाएंगे, इनके पास टुथर्ड मजॉरिटी है, इनको कोई हेल्दी डिपे, डिस्कॉशन पहले भी नीतियां आती इनके पास टुथर्ड मजॉरिटी से ये बहुत सारी नीयम कानून ऐसे लाएंगे, जो पूरे समिधान को बदल सकते हैं, उसके जो जो बहुते हैं, बेसिक स्ट्रक्चर है, जो समिधान का उसमें बदला हम ला सकते हैं. चरिए, खेमचन जी, परल चोधरी ने कुछ आरोप लगाए हैं, कॉंग्रेस कहा रही हैं कि संकल पत्र, समिधान बदलने के लिए ये पत्र कहा जा सकता है. आपको अबाद स्रीयर्डी? जी, आरी है. लेकिन महिलाओ के लिए बात तो कॉंग्रेस ने भी किये, सर. महिलाओ के लिए तो कहा है कि एक लाग साला ना देंगे? कहा है ना अपने? अपने नयाओ पत्र में तो उन्होंने महिलाओ का भी जिक्र किया है ना, सर? एक लाग साला ना देंगे? पैली को लेती है, पैसल साम से एक हजार बसें भी लिए जार तो बहुत बड़ी बात है. इननों ने विजय विश्ट को नहीं किया, इननों ने वरकिंग मोवेंस की चुती बड़ाई, तीन मेने की चुती मिल्दी टी, वरकिंग मोवेंस को और की मुवेंस की वाट सादी की बात विप्लिंसी में. आज अगर बीटी पहला होती है, बीटी को आप तो करने जुजना के ते रैकाउन दिलॉआ, वो इस सबसे जाजा जाज देने का काम, ताकि माओ आपे प्रेसर ना पड़े, माओ चलिए, परल जी, खिमचंजी से फिलाल संपर्ख तूड गया है, परल जी, जिस तरह से संकल्प जी, परल जी, परल जी, प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी ने एक बात कही, और ये बाते जो हैं, अब समच से परे हैं, गैस कनेक्शन के उन्होंने बात की, जिस तरह से गैस सिलेंडर के दामों में व्रिधी देखी गई, अब उन्होंने एक नया चीज कहा है, एक नई बात कही है, कि अब पाइप के जरिये गैस कनेक्शन घर घर पहुचाया जाएगा, क्या इसी दाम में पहुचाया जाएगा, या दाम में व्रिधी होगी, ये भ बहुत सारे गरीब गैस सिलेंडर लेने ही पादे थे, उनको फ्री सिलेंडर मिल भी कहे थे, तो अगले बार उनके पास उतने पैसे नहीं है, कि वो सिलेंडर भर भापाए, जब आप बोल रहे हैं, कि देश की 80 करोर जनता आज भी 5 किलो अनाज पे निर्भर करती है, तो आ आप से भी वही सवाल रहेगा, गैस कनेक्शन की बात हो रही है, पाइप के जरीए घरगर गैस कनेक्शन पहुंचाया जाएगा, क्या तैयारिया है इसके लिए? क्या गरीबों को लाब मिल पाया? क्या गरीब जो है, एक हजार के गैस सिलेंडर खरीदने में सक्षम है सर? महंगाई सर, महंगाई अगर मैं 2014 के बात की बात करूँ, तो महंगाई में काफि वृद्धी हुई है, और ऐसा नहीं है कि ये BJP के टाइम में पहली बार है, इससे पहले भी जब BJP की सरकार बनी थी, ये आरों BJP में अक्सर लगते रहे कि महंगाई को कंट्रोल नहीं कर पा करती है. और उसी की वज़े से आज हम लों डिमेंटर भी करक्या कर पा हैं, इल्वान स्टर पर भी सरकार भी तो नहीं है कि बीजेपी की सरकाराई तभी लोगों को मुफ्त रासन मिल रहे हैं, इससे पहले भी तो मुफ्त रासन मिलते थे ना सर? रहे हैं? इसमें हम लोगों ने पूरा दिशा दिखाई है, पुरा गोरण विश्कूद किया है कि इस तरी ही हम देश को बिसे राश्च बनाएंगे। प्रश्टर के साथ एकनोमिक एपनिंग बरती हैं चली पारीजी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जिस भी जनसभा में जाते हैं प्रश्टर का मुद्दा जरूर उठाते हैं आज मौका था संकल पत्र जारी करने का लेकिन इस दोरान भी उन्होंने ब्रश्टर चार का मुद्दा उठाया और कहा कि जो भी ब्रश्टर चार में लिप्ट है उन्हें छोड़ा नहीं जाएगा उन पर कारवाई तो जरूर होगी तो जरूर होगी किसामों की इंकम डबल की है आप बात करते हैं कि आप 2019 में 212 की बात कर रहे 되어 इंकम डबल करने की तो आप हमेशे आगे ही बात करते हैं आपने किया या कुछ भी किया उसके बारे में बात करते नहीं हैं अए ज़िए जाएंगे आप पीछे किया हुआ तब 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 बारत को बिक्सित बनासे बनाएंगे कि अस्त्रा से तेजस्फी यादों ने कहा कि विहार के लिए इस संकल पत्र में कुछ भी नहीं है लेकिन अगर कॉंग्रेस की बात की जाये तो कॉंग्रेस नी थी नियापत्र में की पॉंड़ चेरी को कहा गया कि पूर्न राजु का दरजा दिया जाएगा विजेस राजु का दरजा दिया जाएगा लेकिन बिहार के लिए बात नहीं की गई जी बिहार की बात नहीं किया है तर बिहार में रोजगा तो मिले है ना हर चीज़ में बात की है इनके संकल पत्र में जॉब जो रोजगा है उस शब्द का प्रियोग आप देखेंगे तो कितने इक बात यह है मुझे जलगा है जॉब शब्द का प्रियोग ही नहीं किया है क्य दाए के सवाल का जवाब ने मिला पर्ल जी मैंने कहा कि संकल पत्र को लेकर आरोप लगा रही है और जुस तरीके के बात की जारी है कि बिहार के लिए कुछ भी बीजेपी ने नहीं कहा अपने संकल पत्र पे लेकिन कॉंग्रेस ने भी तो नहीं कहा मैम पिर भी पिरहार में रोजगार तो मिले है ना लोगों को रोजगार प्राप्त हुए तो जिसी आदम ने इनका पूरा डेटा भी दिया है कि रोजगार कितने प्राप्त हुए और कितने नहीं तो और जिस सरे से कॉंग्रेस पार्टी के मेरिफेस्टों में भी है कि हर साल रोजगार दिया जाएगा युगाओं को और जितनी भी जो गभर्मेंट जॉब्स खाली पढ़ने और भरती की जाएगी तो ये सारा इस बारे में जुरूर जिक्र किया गया है जी खेमचंद जी कई तरह के वादे किये हैं आप लोगों ने इन वादों को पूरा करना क्या संभव हो पाएगा जी अभी आ रही है जी अभी आ रही है देखिए हम दोग जावाद करते हैं और तो जी करके दिखाया है जो कॉपरिस के जवाने वसम होती है कॉपरिस दूपिर की गर्में जर्जर तक नहीं बना पाई ज्वाले तक नहीं बना पाई वो बना लिए का हम दोग बने किया सरफ बीजेपी का जो संकल पत्र है उसमें समय बदलता है साल बदलता है डेट बदलता है लेकिन संकल पत्र जो है वो 2014 में भी वही था 2019 में भी वही है और 2024 में भी वही है कुछ नया नहीं है यह तो अलब करते रहेंगे करते। नहीं थे। दोजय फोजय से पहले क्या हम बढ़ी आसी नहीं थे। हम दस्वी प्रिष्टा दे। क्या हम दूजय फोजय फेहरे बाती देश्ट अब इन्गारथी जो अभी घृपल दाख जैसे एक महापाव जो हमारी देनों के सास्साथ पहले वहरता था। किया कुछ कहना है खेम चंजी ने बहुत सारी अपनी चीजे गिनाई की बीजेपी ने सत्ता में आने के बाद क्या कुछ किया है और इससे पहले कॉंग्रेस की सरकार थी यूपिये की सरकार थी लेकिन इस तरह के काम नहीं हुए है जी जो 2014 में अपना मनिफेस्टो लेके आए जनता को इन पर भरोसा हुआ और जनता ने इनको वोड़ दिया भारी मातरा में वोड़ दिया और जब 2014 और 2019 में ठीक है कॉंग्रेस पार्टी में इसे लोग अगर दुखी थे तो आपको जिता खेलाए पर आप देश की जनता आपको आपके जुम्रे बाजों में नहीं आने वाली है देश की जनता जानती है कि आपने जो भी वायदे किये थे वो पूरे नहीं किये थे तो लोग तंक्र को आपने जिस तरह से लोगत नगी को हिला एप इस तरह इंभी इस तरह जोगता है कि-6 सबलते टिनमेदी करें है गई दॉचभ वाएं यॆ इन जो हमारे हुँ हैं उनका रिष्ष आजिया भी नहीं होती सिर्फार्स जातियों कि चार साथ में उनकी करना भी नहीं ठीक से सीखते हैं, उनकी ट्रेनिंग कंप्लीट नहीं होती है, और चार साल में उनकी मौटरी खतर हो जाती है। करना भी नहीं होती है, और चार साल में उनकी मौटरी खतर हो जाती है। के बाद एक पहले न्याई पत्र, उसके बाद जो है परिवर्तन पत्र और आब संकल्पत्र जारी हुआ है, इसके बाद क्या लगता है, जनता कितना भरोसा कर सकती है कॉंग्रिस पर, इंडिया गड़बंदन पर? जनता आप सब जान चुकी है, यह नाम के नाम पर राजनीति करना चाहते हैं, पर होगा वही जो जनता चाहेगी, और हम जो मुदी जी की गारेंटी, भगवान राम की गारेंटी के विश्वास लगते हैं, संविधान, बाबाराव, भीवराव, जी जनोंने हम यह संविधा चलिए आप दोनों महेंआनों का बहुत बहुत धन्यवाद, तो आज बीजेपी ने अपना संकल पत्र जारी कर दिया, और इस संकल पत्र के जारी होने के बाद, विपक्षियों का कई तरह के बियान बाजी भी शुरू हो गई है, विपक्षियों का कहना है कि यह जुमलेब उन्होंने जनता पर छोड़ दी है इसके साथ ही कई तरह के आरोब जो है विपक्षिया लगा रही है दूसरी तरह बीजेपी है जो कहे रही है कि हमने महिलाओं की बात की युवाओं की बात की बेरोजगारों की बात की किसानों का मद्दा उठाया तो हमने अपने संकल पत्र में सभी वरगों को लेकर एक सोची, समझे मुद्वे को चुना है और हमें पूर्ण रूप से विश्वास है कि हमारा जो नारा है 400 पार का वो इस संकल पत्र को देखते हुए जनता पूर्ण हमें समर्थन देगी और एक बार फिर से देश में एंडिये की सरकार बनेगी फिलाल इस डिबेट में बस इतना ही आप देखते रहें रफ्तार मेडिया नमस्कार